नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल Shorthand Guruji में। देखिए, अब आपका स्किल टेस्ट काफ़ी ज़्यादा नज़दीक आ चुका है, तो मन में थोड़ा सा घबराहट और डर आना स्वाभाविक है। और एक ऐसा समय है कि आप चाहे जितना भी प्रैक्टिस कर लिए हों, क्योंकि जब से डेट आई है आपके स्किल टेस्ट की, तब से जो लोग भी सीरियस एस्पिरेंट होंगे बहुत ज़्यादा और बहुत ईमानदारी के साथ अपने अभ्यास को कर रहे होंगे। लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं डर होता है कि क्या मेरा स्किल क्वालिफाई हो पाएगा कि नहीं, क्या हम उतना अच्छा परफॉर्म वहाँ पे कर पाएंगे कि नहीं। भले ही घर पे उनका प्रदर्शन बहुत अच्छा होता है, लेकिन एग्ज़ाम की ये बात ही होती है कि एग्ज़ाम हॉल का जो प्रेशर होता है, एग्ज़ाम नाम का जो डर होता है, वो हर एक इंसान के मन में होता ही होता है। तो देखिए, अगर आपको स्किल टेस्ट देना है, चाहे वो किसी भी एग्ज़ाम का हो, फिलहाल तो हम इसमें स्पेशली बात कर रहे हैं एसएससी स्टेनो की, तो कैसे आप क्या-क्या सावधानियाँ हम अभी कर सकते हैं जिससे हमारा थोड़ा सा कॉन्फिडेंस भी बूस्टअप हो जाए। क्योंकि अगर आपके पास कॉन्फिडेंस रहेगा तो आप एग्ज़ाम में बहुत अच्छा परफॉर्म कर सकते हैं। अगर आपका कॉन्फिडेंस ही नहीं रहेगा फिर आप बहुत अच्छा परफॉर्म करने लायक भी रहेंगे, फिर आपका कॉन्फिडेंस ही वहाँ पे आपको थोड़ा सा गड़बड़ करवा सकता है। ज़्यादा नहीं, बस छः चीज़ें बताएंगे जो आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और आप लोगों को भी कहीं ना कहीं ये पता है, पता नहीं आप लोग करते हैं या नहीं करते हैं, लेकिन डिक्टेशन अगर आप टेस्ट देने जा रहे हैं तो कुछ बारीकियां होती हैं शॉर्ट हैंड की, उसको आपको समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, बहुत ज़्यादा आपके लिए हेल्प करेगा। देखिए, सबसे पहली चीज़ तो कि अब जो समय है बहुत कम है, अब आपको बहुत ज़्यादा भटकना नहीं है और बहुत ज़्यादा ओवर प्रैक्टिस नहीं करनी है। कि आप दिन में पाँच पाँच छः छः डिक्टेशन ट्रांसक्राइब करके रख दे रहे हैं, आप कम ट्रांसक्राइब करिए, लेकिन जितना भी करिए ना उसमें सटीकता होनी चाहिए, उसमें आपकी पकड़ एकदम दमदार होनी चाहिए। यदि अभी तक जितने भी पार्ट रामधारी गुप्ता जी के कराए गए हैं, सभी ने आप लोगों ने सौ की स्पीड बहुत अच्छे से लिखा होगा। अगर सभी आपने अच्छे से किया है तो हंड्रेड में स्पीड की आपकी आदत कहीं ना कहीं थोड़ी बहुत ही सही आपकी आदत पड़ गई होगी। और फिर वहाँ पे एक्चुअल में जब एट्टी में आपको डिक्टेशन मिलेगा तो आपको बहुत कंफर्टेबल फील होगा। जो वर्ड आपको फंसा सकते हैं वहाँ पे, अगर आप पहले सौ का अभ्यास करके गए हैं तो एट्टी में जब आपको मिलेगा तो आप वहाँ पे इतने कंफर्टेबल रहेंगे कि उस शब्द को या तो आप पूरा बना सकते हैं या तो आंकड़ों का भी इतना सटीक यूज़ कर देंगे वहाँ पे कि बहुत अच्छे से आप ट्रांसक्राइब करते समय उसको पकड़ सकते हैं। यही एक चीज़ होती है जो आपको कहा जाता है कि अगर आपको एट्टी की स्किल देना है तो कम से कम नाइन्टी या हंड्रेड की आप प्रैक्टिस अगर करके जा रहे हैं तो आराम से आप एट्टी की स्किल निकाल सकते हैं। तो अपने रिसोर्सेज को इस समय लिमिटेड रखिएगा, बहुत ज़्यादा आप जो है संपादकीय की तरफ मत जाइएगा। एसएससी का ये रिकॉर्ड रहा है कि वो मोस्टली जो संसदीय डिक्टेशन होते हैं वही आपको प्रोवाइड कराता है। तो संसदीय शब्दों पे आपको अपनी पकड़ बनानी होगी, ठीक है। और जो एक से दूसरी बात यह है कि जो एक से लेके सौ तक जो डिक्टेशन है आपके, जो प्रतिलेखन संख्या आपके रामधारी वाले बुक में है, उन सभी में कुछ ना कुछ कठिन शब्द होंगे। और वो स्टार्टिंग में तो बहुत ज़्यादा होते हैं, लेकिन लास्ट में जाते जाते बहुत शब्द कम होते जाते हैं, क्योंकि आप सबका पहले से बहुत अभ्यास कर चुके होते हैं। लास्ट में जाते जाते आपको बहुत कम शब्द मिलेंगे जो बहुत ज़्यादा बड़े होंगे या बहुत आपने पहली बार सुना होगा, जैसे अंततोगत्वा टाइप का। इन सारे वर्ड्स के लिए आउटलाइन तो मैंने प्रोवाइड कराई ही है, अगर आपकी अपनी अच्छी आउटलाइन नहीं बनती तो आप लिख ही सकते हैं, लेकिन आउटलाइन मेन मुद्दा नहीं है। मेन मुद्दा ये है कि आपने एक से लेकर सौ तक जितने भी कठिन शब्द हैं, जो अक्सर आते हैं, जो आपकी स्पीड को डाउन करने की कोशिश करते हैं, जो ट्रांसक्राइब करते समय आपकी गलती के रूप में सामने आते हैं, अगर आप सेपरेटली उनको डिक्टेशन की प्रैक्टिस करते हैं, एक बार दो बार नहीं बार बार करते हैं, दिन में जब भी आपका मूड हो, वो पाँच पाँच छः छः मिनट की वीडियोज़ होती हैं, आप बस उसको लगा के कर डालिए, ठीक है। पहली बार आप ट्रांसक्राइब करेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि आप कितना वर्ड सही से लिख पाए हैं। अगर आप हर बार ट्रांसक्राइब नहीं करते, आप पकड़ भी सकते हैं, बोल के पढ़ भी सकते हैं कि हाँ मैंने क्या लिखा है, उसमें बहुत कम टाइम लगेगा। लेकिन बार बार निरंतर इसका अभ्यास करेंगे ना अगर एक से सौ तक का, तो बहुत अच्छा आप जो है परफॉर्म करने वाले हैं स्किल में। ये शॉर्ट हैंड जो होता है सिर्फ शब्दों का खेल होता है, सिर्फ वाक्यांशों का खेल होता है। अगर आपने बड़े-बड़े शब्द अच्छे से तैयार कर लिए, इस तरह एक सेपरेटली उसकी प्रैक्टिस करके, और साथ ही में आपके जो छोटे-छोटे शब्द चिन्ह वगैरह आते हैं जो आपकी बेसिक बुक में होता है, उसको लोग भूल जाते हैं, उसमें कुछ आउटलाइंस भी दी हुई हैं, उसको भी लोग भूल जाते हैं और बड़ी-बड़ी बनाने लगते हैं। उसमें जो लास्ट में कुछ यूजेस बताए गए हैं शॉर्ट हैंड के, जैसे मक लगता है ना धनात्मक, ऋणात्मक, सत्तात्मक, उसके कुछ आंकड़े हैं, कारक के कुछ आंकड़े हैं, सारी चीज़ें आपने आपको एक बार फिर से देख लेना चाहिए। और नेक्स्ट पॉइंट ये है कि जो फिर उस बुक में सर्वनाम है, शब्द चिन्ह है, जो अक्सर छोटे-छोटे वाक्यांश आ जाते हैं, जैसे होना चाहिए, होते रहते हैं, हो जाते हैं, करते रहते हैं, कर दिया जाना चाहिए, बोलना चाहता हूँ, इन सबको अलग-अलग बिल्कुल मत लिखिएगा। इन सबको आपको हमेशा एक में ही मिला के लिखना है, क्योंकि ये शब्द ऐसे शब्द हैं जो हर डिक्टेशन में आपको रिपीटेशन होके मिलेंगे ही मिलेंगे। तो ऐसे शब्दों को तो बहुत ही बढ़िया से आप वाक्यांश बनाइए, बहुत शॉर्ट में वाक्यांश बनाइए और आप बहुत बढ़िया से डिक्टेशन पे पकड़ बनाएंगे। क्योंकि कभी-कभी होता है कि आपसे जब दो चार शब्द छूटने लगते हैं ना, तो जो रामधारी गुप्ता खंडेक की बुक है उसमें ये रिकॉर्ड है कि अगर एक दो बड़ा शब्द या तीन चार बड़े शब्द लगातार आ गए ना, फिर आगे आने वाले शब्द छोटे होंगे। और अगर आपने पहले से अच्छे से अभ्यास कर रखा है तो जो आपका वाक्यांश होता है वो कवर अप करा देगा उन वर्ड्स को एक साथ में। जिसने भरपूर अभ्यास किया होगा, जितने भ-, जिसने भरपूर समय दिया होगा, वो इस बात को बहुत अच्छे से समझता होगा। और वाक्यांश में सिर्फ इतना ही नहीं कि आपने प्रैक्टिस कर लिया, वाक्यांश में दो चीज़ होता है। पहला तो होता है कि वो स्त्रीलिंग और पुल्लिंग में होता है, और दूसरा ये होता है कि वो एक वचन और बहुवचन में भी होता है। तो आप कैसे डिफाइन करते हैं दोनों को? जैसे होता है भी होता है, होते हैं भी होता है, होती है भी होता है। एक देखिए होते हैं बहुवचन हो गया, वैसे ही उसमें होती है स्त्रीलिंग हो गया, ठीक यही चीज़ जाति में भी हो जाएगा, हो जाती है, हो जाते हैं, कहना चाहता हूँ, कहना चाहते हैं, कहने चाह कहना चाहती हूँ।
बहुत सारी ऐसे ऐसे शब्द हैं आपके, बहुत सारे ऐसे ऐसे वाक्यांश हैं और ये सारी चीज़ें आपको लगता है कि चलो हम पकड़ लेंगे सेंटेंस के अकॉर्डिंग। अगर हाँ आप इतने कैपेबल हैं, आपकी अंडरस्टैंडिंग हिंदी पे इतनी अच्छी है कि आप हर हाल में पकड़ ही लेंगे, फिर तो बहुत बढ़िया है। अगर नहीं आप इतने कैपेबल हैं तो प्लीज़ कहीं डॉट छोटा सा लगाने में बहुत टाइम नहीं जाता। अगर आप कहीं भी डॉट लगा देंगे ना तो आपको एकदम क्लियर हो जाएगा कि अगर ये शब्द गलत होते हैं ना, अगर एक वचन या फिर स्त्रीलिंग, अगर दोनों में कहीं भी आपने गलती कर दी, आपने पुल्लिंग बना दिया ना, तो आपकी एक मिस्टेक नहीं होगी, आपकी दो तीन शब्दों में मिस्टेक होगी, क्योंकि आगे वाले आने वाले जो वाक्यांश होते हैं वो जुड़े होते हैं इससे। तो हाफ मिस्टेक हाफ मिस्टेक करके आपकी तीन या चार हो जाएगी और आपकी टोटल दो मिस्टेक काउंट हो जाएगी एक छोटे से डॉट की वजह से। ये चीज़ लोग बारीकी से ध्यान नहीं देते हैं, तो आपको थोड़ा सा बिंदी लगाने में संकोच नहीं करना चाहिए। आप 80 का स्किल देने जा रहे हैं या 100 का स्किल देने जा रहे हैं, बहुत ईजी होता है, आराम से बिंदी वगैरह आप लगा सकते हैं। आपको 150 160 नहीं लिखना है कि बिंदी और मात्रा लगाने का टाइम ही नहीं है। नेक्स्ट चीज़ उन लोगों के लिए खासकर जो अभी भी 80 पे लिखते हैं और उनको लगता है कि हम क्या क्वालिफाई कर पाएंगे कि नहीं, तो ये जान के चलिए कि एसएससी का डिक्टेशन जो होता है वो हमेशा से ईजी ही माना जाता है। तो अगर आप 80 पे भी लिख रहे हैं लेकिन आपकी पकड़ अच्छी है, आपने अपनी एक्यूरेसी पे वर्क किया हुआ है, आपने इतनी अच्छी उन शब्दों पे पकड़ बनाई हुई है कि अगर 80 की स्पीड पे ही मुझे बोला गया तो हमें फ़र्क नहीं पड़ता, हम उसको बना ही ले जाएंगे, तो भी आपका स्किल बहुत अच्छे से बहुत ईजिली क्वालिफाई हो जाएगा, क्योंकि आपको 80 का ही स्किल देना है। 100 की प्रैक्टिस तो ये अच्छी बात है, आप करते हैं पहले से, वो आपको बेनिफिट तो देगा ही, लेकिन अगर आपने 80 पे ही अपनी एक्यूरेसी पे पकड़ बना ली, क्योंकि एक्यूरेसी बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ होती है, शॉर्ट हैंड में एक्यूरेसी ही सब कुछ होती है, आपको पता है। तो आप 80 पे लिखते हैं, एक्यूरेसी पे आपकी पकड़ है तो भी आप आराम से जाइए, बिल्कुल निश्चिंत होकर स्किल टेस्ट दीजिए। और हमारा जो पांचवा पॉइंट है वो आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट टिप्स है कि खुद को कभी दूसरों से कंपेयर मत करिए कि यार वो तो बहुत तेज़ पढ़ लेता है, हमें पढ़ने में इतना टाइम लगता है, उसका शॉर्ट हैंड इतना अच्छा है, उसकी राइटिंग इतनी अच्छी है, उसके आउटलाइंस इतने अच्छे अच्छे निकलते हैं, हम तो बना ही नहीं पाते। इन सब का कोई मतलब नहीं है शॉर्ट हैंड में। जो भी आउटलाइन बनाते हैं उसमें बस सही चीज़ लिखने की कोशिश करिएगा, सही आंकड़ों का प्रयोग करिएगा, क्योंकि अगर आपने 80 का डिक्टेशन लिखना शुरू कर दिया, आपने अभ्यास किया है इतने दिन तक, तो आप कम से कम इस लायक तो हैं कि आपको सब कुछ पता है कि आउटलाइन बनती कैसे है, आंकड़ों का यूज़ कहाँ पर होता है, मात्राओं का यूज़ कहाँ पे होता है। आप 80 पे लिख पा रहे हैं तभी आप 80 पे अभ्यास कर रहे हैं। आपका जो है वो बेस्ट है। अगर आप खुद का लिखा हुआ पकड़ ले रहे हैं तो स्किल में आपको वही करना है। आपका शॉर्ट हैंड ये नहीं देखा जाएगा कि हाँ आपने किस तरीके से आउटलाइन बनाई हुई है, उसकी आउटलाइन ज़्यादा अच्छी है, आपकी आउटलाइन कम अच्छी है तो उसको जो है ज़्यादा चांसेस हैं, ऐसा नहीं होता। इसमें जो आपने ट्रांसक्राइब करके लिखा है हिंदी में, अगर वही उसने लिखा है तो सही है, क्या पता उसने ना लिखा हो आपने सही लिखा हो, बस आपको वहाँ पे हिंदी आपकी वहाँ पे चेक होगी। कभी भी खुद को और खुद की आउटलाइंस को, खुद की रीडिंग पावर को दूसरों से कंपेयर नहीं करना है। और सबसे लास्ट चीज़ है कि एक वचन और बहुवचन पे भी बहुत कम लोग ध्यान देते हैं। बहुत ज़्यादा ध्यान देने की बात है अगर आप सेंटेंस कभी भी लिख, कोई भी सेंटेंस आप बना रहे हैं तो आप कभी देखिएगा, अगर आपने एक वचन अगर बोला गया है आपने बहुवचन में लिख दिया, या बहुवचन बोला गया है आपने एक वचन में लिख दिया, तो आपकी गलतियाँ एक से ज़्यादा ही आएंगी। जो चीज़ यहाँ अप्लाई होती है एक वचन बहुवचन के लिए, वही चीज़ पुल्लिंग और स्त्रीलिंग के लिए भी अप्लाई होती है। आपको समझना होगा कि आप कैसे बहुवचन को अलग करते हैं और कैसे स्त्रीलिंग को अलग करते हैं। और साथ में हम अपनी पहले की लगभग सभी वीडियोस में जो टिप्स वाली होती है उसमें बताते हैं कि बहुवचन कुछ कुछ शब्दों के दो प्रकार से बनते हैं। जैसे समस्या का समस्याएं बनता है, समस्याओं बनता है, योजना का योजनाएं बनता है, योजनाओं बनता है। तो एक इस पे पकड़ बनाइए। और कुछ शब्द ऐसे भी होते हैं जो बहुवचन होते हैं लेकिन उनकी मात्राओं में कोई परिवर्तन नहीं होता। वो सबसे ज़्यादा डिफ़िकल्ट आपको आपको लगते हैं ट्रांसक्राइब करते समय, आपको लगता है कि एक वचन है और आगे का आप बना देते हैं, लेकिन आपको ध्यान देना होगा कि इसके पहले आने वाले शब्द में कहीं ना कहीं बहुवचन का फील होता है, बहुवचन का भाव होता है। जैसे मान लीजिए आ गया प्रत्याशी, तो प्रत्याशी एक ऐसा शब्द है, आपको लग रहा होगा कि एक वचन है, लेकिन इसका एक वचन भी और बहुवचन भी दोनों प्रत्याशी ही है। इसी के साथ साथ इसका एक बहुवचन भी होता है, जब ये कर्ता का काम करता है तो वो प्रत्याशियों बन जाता है। तो आपको प्रत्याशियों अलग बनाना है और आपको ये देखना है कि अगर प्रत्याशी लिखा है तो इसके आगे आने वाले शब्द और इसके बाद में आने वाले शब्द दोनों को पढ़ने से आपको पता चल जाएगा कि ये प्रत्याशी एक वचन में है कि बहुवचन में है। अगर प्रत्याशी के पहले लिखा है कई सारे, सभी, इस टाइप के वर्ड्स हैं ना, तो वो प्रत्याशी बहुवचन में हो जाएगा। इन सब चीज़ों पे थोड़ा सा आपको ध्यान देना है। बस आपको आधा घंटा पंद्रह मिनट लगेगा, एक बार इन सब चीज़ों को हिंदी की बुक से पढ़ लीजिएगा। और सबसे लास्ट में फिर वही चीज़, रामधारी गुप्ता खंड एक पे अपनी कमांड अगर आप बना रखे हैं तो ग्रेड डी बहुत अच्छे से, बहुत आसानी से, एक होता है क्वालिफाई करना, एक होता है बहुत आसानी से क्वालिफाई करना, तो आप बहुत आसानी से क्वालिफाई करके आने वाले हैं। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो अच्छी लगी हो, आपने यहाँ तक देखा है, तो लाइक और कमेंट जरूर करिएगा और शेयर करिएगा अपने दोस्तों के साथ। आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।